आपको बताएँ 11 जुलाई को होने वाली GST काउंसिल की बैठक में सिनेमा हॉल में फूड और बेवरेजेस पर लगने वाली GST पर कुछ सफाई आ सकती है। सिनेमा हॉल के मालिक फूड और बेवरेजेस पर GST 18 परसेंट से घटाकर 5 परसेंट करने की मांग कर रहे हैं। डिटेल्स के साथ जुड़ रहे हैं जी मीडिया संवाददाता तरुण शर्मा। तरुण, सिनेमा हॉल में फूड पर GST का मामला इस बार क्या संभव है?
बिल्कुल, मैं बताना चाहूँगा 11 जुलाई को GST काउंसिल की बैठक है और इस बैठक में एक क्लैरिफिकेशन आ सकता है कि जो हाल में सिनेमा हॉल में जो फूड एंड बेवरेजेस हैं उनको 18 परसेंट की कैटेगरी से टैक्स वसूला जाता है, उसको 5 परसेंट किया जा सकता है। ये फिटमेंट ने ऑलरेडी मान लिया है, एक सर्कुलर जारी हो सकता है GST काउंसिल के बैठक के बाद। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि जो रेस्टोरेंट मालिक हैं, कर्नाटका सरकार ने रिकमेंडेशन भेजी थी, जो रेस्टोरेंट मालिक हैं वो ये उनका मानना है कि रेलवे स्टेशन या जो किचन्स होते हैं, क्लाउड किचन्स होते हैं, उसमें टेक अवे का सिस्टम होता है, वहाँ पे जो GST है वो पाँच परसेंट ही वसूला जाता है। तो वैसी ही सिचुएशन सिनेमा हॉल में होती है, इसी वजह से यहाँ पे भी रेस, जो रेस्टोरेंट सर्विसेज के तौर पे जो टैक्स वसूला जाता है उसको पाँच परसेंट किया जाए। तो एक तरीके की एनोमोली थी जिसको GST काउंसिल ने फिटमेंट ने दूर कर दिया और GST काउंसिल को ये बताया जाएगा और उसके बाद ये सर्कुलर इशू कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ कई और भी मामले हैं जिस पे GST काउंसिल डिस्कस करेगा। एसयूवी पे जो सेस है वो 22 परसेंट लगेगा। यदि गाड़ी जो है वो 4000 मिलीमीटर, 1500 सीसी और 170 मिलीमीटर से ज़्यादा की यदि ग्राउंड ग्राउंड क्लियरेंस है तो जो सेस है वो 12 परसेंट देना होगा। यहाँ पे आप गाड़ी का नाम कुछ भी रखें, चाहे आप एसयूवी रखें, एसयूवी रखें, एमपीवी रखें, कुछ भी रखें, यदि आप इस कैटेगरी कैटेगरी या इस क्राइटेरिया को मीट कर रहे हैं तो आपको सेस बाईस परसेंट से ज़्यादा देना, बाईस परसेंट देना पड़ेगा। इसके साथ साथ कई कैंसर, एक कैंसर की दवाई है जिस पर आईजीएसटी बारह परसेंट है, उसको उसको नील करने का, का रिकमेंडेशन फिटमेंट कमेटी ने दिया है। अब बैंक्स करस्पॉन्डेंट जो है अर्बन या रूरल में यदि काम करें, अभी 18 परसेंट उसमें GST लगता है, उसको 5 परसेंट करने की सिफारिश यहाँ पे फिटमेंट कमेटी ने करी है। कुछ ऐसी मांगे हैं जिसको फिटमेंट कमेटी ने दरकरार कर दिया है, जिसमें एथन, एथेनॉल बेस्ड जो इंजन्स हैं, फ्लेक्स फ्यूल्स जिन्हें हम कहते हैं, यदि टू टू व्हीलर पे फाइव परसेंट करने की सिफारिश थी, फोर व्हीलर पे बारह परसेंट करने की सिफारिश थी, तो उस फिटमेंट कमेटी ने इस सिफारिश को नहीं माना है। उन्होंने कहा है क्योंकि मोटर एक्ट में फ्लेक्स फ्यूल करके कोई एक पर्टिकुलर कैटेगरी नहीं होती है जिस तरीके से इलेक्ट्रिक व्हीकल में होती है, तो इस वजह से अभी इस पर फैसला ले पाना काफ़ी मुश्किल है और उसको डेफर कर दिया है। साथ साथ ही स्टील स्क्रैप पे जो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के तौर पे GST वसूलने की सिफारिश की गई थी, उसको एक कहा गया है कि ऑफिसर्स के अंदर एक कमेटी बनाई जाएगी, वो इस पूरे मामले को पहले छानबीन करेगी, उसके बाद ही यहाँ पे आगे इस पर कोई फैसला लिया जा सकता है। एक जो Zee Business की खबर पे एक बार फिर मोहर लगी है, Zee Business ने बताया था कि GST काउंसिल जो रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है, जो फेक आईटीसी के जो मामले हैं, पिछले दो महीने से ड्राइव चल रही है, उस पर कहीं ना कहीं एक GST काउंसिल को बताएगा कि किस तरीके से कामकाज किस तरीके से इसको रोका जा सकता है। तो वहाँ पर उस पर GST काउंसिल में यदि आ, कोई रजिस्ट्रेशन कराता है और 30 दिन के अंदर उसको अपना bank banking bank transaction, PAN card की डिटेल देनी होगी। और ये डिटेल 30 दिन से पहले यदि आप कोई कोई आउटवर्ड ट्रांजैक्शन करते हैं, यदि आप किसी को ई इनवॉइस इशू करते हैं तब भी उस करते हैं तो उससे पहले आपको ये डिटेल देनी होगी। और उन केसेस पे फिजिकल वेरिफिकेशन भी होगा जहां पे यदि आप ये कहते हैं कि हम आधार का ऑथेंटिकेशन नहीं करवाते हैं, उन मामलों में फिजिकल वेरिफिकेशन भी कराया जाएगा। तो ये सभी मामले 11 जुलाई को GST काउंसिल के सामने आएंगे। अब देखना होगा कि क्या हो, GST काउंसिल इस पे क्या फैसला लेती है।
हम्म जी, धन्यवाद करेंगे तरुण पूरी खबर पर ज्यादा डिटेल्स देने के लिए।